दोस्तों, अंक शास्तर भी जोतिश विज्ञान की ही एक शाखा है, जिन जात्कों को अपने जन्म समय से जुड़ी जानकारिया नहीं पता है, अपना भविश्य चानने में उनके लिए या किसी वर्दान से कम नहीं है, इसमें अंकों के अधार पर व्यक्तित्व के देता है, लेकिन इसके कुछ खास नियम है, जिसकी जानकारी आगे हम आपको यहां दे रहे हैं, अंक योतिश की जिन्हें थोड़ी भी जानकारी होगे, उन्हें पता होगा कि इसमें हर अक्षर को एक अंक से जोड़ा गया है, और हर अंक की एक विशिष्ता है, इसलिए न जैसे A का 1, B का 2, C का 3, इसी प्रकार अक्षरों के इस आंकिंग संप्रेशन के अधार पर अपने नाम में आने वाले अक्षरों का कुल आंकिक योग निकाल सकते हैं, जो आपके आगे की जिवन की जानकारियां देता है, आपके सुविधा के लिए आगे हम इसकी विधी ब पतार हैं, आपके नाम में आने वाले सभी अंग्रेजी के अक्षरों का अंकिक संप्रेशन करूने जोड़ें, उदाहरन के लिए अगर किसी का नाम अमित है, विसे इस प्रकार निकालेंगे, अमित का इस पैलिंग है A M I T, A का अंक होगा 1, M का अंक होगा 4, I का अंक होगा 9, और T का अंक होगा 2, एक धन 4, धन 9, धन 2, इसका जोड़ हुआ 16, एक अंक निकालने के लिए इस अंक को फिर जोड़ेंगे, एक और 6, बराबर 7, तो अमित का अंकिक संप्रेशन होगा 7, इस प्रकार अपने नाम का अंक जानने के बाद, उस अंक से जोड़ी खुबियां जाने, यहाँ आपकी खुबियां और खामियां दोनों ही बताता है, जिस पर आपका भविष्या नरधारित होता है, इस वडियो को पॉश करके, आप अपने नाम का अंकिक संप्रेशन है, तो निकालिये अपने नाम का अंकिक संप्रेशन अब आपने अपने नाम का अंकें संप्रेश्वने निकाल लिया होगा अब आईए जानते हैं आपके नाम का अंक आपके बारे में क्या कहता है अगर आपके नाम का अंक एक आता है तो आप जन्म जाथ लेडर होते हैं आप अपनी जिम्मेतारियों को बहुत अच्छी तरहा और प्रफेक्शन के साथ निभाते हैं लेकिन आपकी एक कमी यह होती है कि चीजों के प्रती बहुत जल्दी अधीर हो जाते हैं मतलब आप में धैर की कमी होती है और इंतजार करना आपको नहीं आता कई बार इस कारण आपके पारिवारिक और व्यक्तिगत संबंद खराब हो जाते हैं आपको इसमें सुधार करने की आपशक्ता है अगर आपके नाम का आंकेक संप्रेशन तो है तो आपका मन इस्थेर नहीं होता यही कारण है कि आप एक बार में कोई भी काम पूरा नहीं कर पाते आप कलपनाशिल होते हैं जो आपको रचनात्म कामों में बेस्ट बनाता है आप शारिरिक रुप से भी थोड़े कमचूर होते हैं और आत्मविश्वास की भी आपमें कमी होती है लेकिन आप में एक अच्छी बात यह होती है कि आपके इच्छा शक्ती कमाल की है एक बार किसी काम को करने का सोच लें तो उसे पूरा करके ही दम लेते हैं इसलिए अगर आप खुद पर थोड़ा सा विश्वास बढ़ा लें तो सफलता की नई कहानी लिख सकते हैं नमबर तीन अगर आपके नाम का अंक तीन है तो आप हर काम को नए अंदाज से या कहें अपने ही धंग से करना चाहते हैं आप में गजब का आत्म विश्वास होता है और बेहद उत्सवाही भी होते हैं काम चाहे कोई भी हो आपकी रुची सब में होती है इसलिए आप भिड में भी एक अलग पहचान बनाने की छमता रखते हैं और किसी भी छित्र में सफलता पुर्वक अपना करियर बना सकते हैं अगर आपकी नाम का अंक चार है तो आप भावनात्मक रुप से थोड़े कमजूर होते हैं लेकिन आर्थिक सम्रिद्धी आपकी भाग्य में होता है आप भले ही खुद न कमाएं या बहतर करियर ना बनाएं लेकिन पैट्रिक संपत्ती या किसी ना किसी रुप में आपकी धन की कमी पूरी होती रहती है और धन संबंधी कोई भी परिशानी जीवन में नहीं आती इसके लाबा आप थोड़े इंट्रोवट होते हैं लेकिन बेहद व्यवाहारिक भी होते हैं और इसकारण आपके संबंधों में खटास भी आ सकती है अगर आप अपनी भावनाओं पर नियंत्र न कर लें तो सफलता और सम्रिद्धी दोनों ही पास सकते हैं अंक पांच पांच अंक बुद्धे का प्रतीक है इसलिए अगर आपके नाम का कूल योग पांच आ रहा है तो आप बुद्धी मानी के साथ अपने जीवन के निर्णय लेते हैं कामों को जल्दी पाना चाहें उससे पा लेते हैं नमबर छे अगर आपके नाम का योग छे है तो आप अध्यात्मिक प्रवत्ति के लोग हैं इसलिए आप हर प्रकार से मांदार और सहर्दय होते हैं आप दुसरों को तकलीफ में नहीं देख पाते इसलिए परिवार से भी बहुत गहरे बड़ी सफलता ना पा सकें लेकिन समाज में मान सम्बान खुब पाते हैं नमबर साथ साथ अंक रचनात्मक्ता का प्रतीक है इसलिए आपके नाम के कुल योग में इस अंक का आना आप में इस खास खुबी के होने की ओर इशारा करता है पैंटिंग, लेखन, कम्यूकेशन इंजिनिरिंग आदी छित्रों में आप अपनी खास पहचान बनाते हैं नमबर आठ आठ को शनी का अंक माना जाता है जो न्याय के देवता है इस अंक से जुड़े लोग भी अपने कारियों में इमानदार, न्याय प्रिय और धार्मिक प्रुथ्तिके होते हैं आपके नाम का अंक 9 हैं तो आप सुझत भावत से बेहत गुशैल होते हैं लेकिन जतनी जल्दी अमआते हैं उतनी जल्दी शान्थ भी हो जाते हैं इसकारण बहुत कम लोगों से आपकी बनती है लेकिन जिनसे बनती है उनसे लाइफ टाम रिष्टा निभाते हैं, तो आपके नाम का अंक आपके बारे में सही कहता है हमें कमेंट करके जरू बताएं धन्यमादू